बिस्मिल्लायर्मानर्रहीम, अस्सलामुलेकूम, ओनलाइन राइटिंग जॉब, ओनलाइन टाइपिंग जॉब, जिसमें आपको एक पेज लिखने का 8.5 डॉलर मिलेगा और आप इसमें जितने चाहे पेजिस लिख सकते हैं, ये कौन सी जॉब्स हैं, आपने किस तरह से अप राइटर बे, अगर राइटर बे की सबसे कम पेमिंट की बात की जाए, तो सबसे पहले मैं आपको पेमिंट दिखा देता हूँ, यहाँ पर आके आप अगर एडवास लेवर राइटर हैं, प्रो लाइट हैं, प्रो हैं, तो इन सब को छोड़ते हैं, बलके एक रेगूलर और सबसे शुरूवाले लेवल से शुरू करते हैं, और अगर हम सरफ एक पेज रखें और एक दिन रखें, तो मतलब एक दिन में अगर आप एक पेज सिर्फ करते हैं, तो आपको एक पेज का आठ डॉलर मिलेगा, एट पॉइंट फाइव डॉलर ठीक हो गया, अगर आप नए हैं तो, दोस्तो ये हमारे सामने वेबसाइड है, अब इस वेबसाइड पे अगर आप राइटर्स को देखें, तो कोई छे हजार डॉलर कमा रहा है, कोई पांच हजार, कोई तीन हजार, कोई पैंती सो, कोई कितने डॉलर कमा रहा है, अब इसके बेनिफिट्स का हैं, यहाँ पर इनों ने लिखे हुआ है यानि कि आपको कोई registration fees नहीं देनी कोई investment नहीं करनी उसके बाद आपके पास बहुत सारे projects आते हैं assignments आती हैं बनाने के लिए उसके इलावा आपको time manage बहुत अच्छे तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हैं आपको कोई overload या कुछ भी नहीं मिलता है ने से ने बंदे को उसके बाद enough room for personal growth और writer sport जो है यानि कि आपको कोई भी problem आती है तो 24 by 7 आपको sport help मिलेगी उसके बाद अगर बात की जाए यह offer क्या कर रहे हैं तो part time jobs भी है full time भी है flexible works कैयूल आप अपनी मर्जी से रख सकते हैं और उसके बाद user friendly interface है confidentiality है आपक कि बहुत सारे लोग फिसल जाते है requirements जो हैं यह इनकी हैं सबसे पहले यह आप देख लें कि a minimum of bachelor degree यानि कि bachelor degree अगर आप 14 साल पड़े हूँ है तो यह minimum इनकी requirement है यानि कि आपके पास कम as कम bachelor की degree होनी चाहिए अगर आपके पास नहीं है तो I'm so sorry आप यह नहीं कर सकते बाकी end में वीडियो में बता दूँगा वाकी काम कर लें ठीक है उसके इलावा अगर इससे ज्यादा है तो और ज्यादा मज़े की बात है यह आपको और ज्यादा पे करेंगे उसके बाद आपकी English language अच्छी होनी चाहिए अगर नहीं अच्छी तो मैंने के वीडियो में अच्छी से उपर हैं जिन में आप यह काम कर सकते हैं अगर आप यह देखें कि टॉप टैन जॉब्स अवेलेबल विदिन 24 आर्ज यानि कि पिसले 24 घंटों में कितनी जॉब्स आई हैं और कितने लोगों ने काम किया है तो एस्ट्रॉनमी के 75 पेज़ेज़ हैं जो 600 डालर के बिजन सा कान खोल के सुन ले काम भाई यही होता है कि फॉर एक्जमपल आपने कोई भी ऐसे लिख देना है कोई भी फॉर एक्जमपल के बारे में या कुछ भी जिस तरह कि यहां पर सब्जेक्ट्स बताएं ठीक है तो यहां पर बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं इन्वेस्मेंट क बारे में literature के बारे में बहुत सारे projects आते हैं उनको सिरफ essay चाहिए होते हैं या उनको सिरफ for example कि यार ये blog लिख दो इस पे essay लिख दो जिस तरह मैंने blogging सिखाई हुए उस तरह कि आपको projects आते हैं आप लिख के देते हो और आपको मिल जाता है और एक ऐसी website बनाई बताई हुई है वो जो वीडियो होगी जहां पे चार लाग माना blogging जिस पे थमनेल पे लिखा हुआ है उसमें मैंने ऐसी website बताई हुए जो आपको automatically लिख के दे देगी इससे बेतर और कुछ भी नहीं है तो आप लिखा लिखाया भी उठा सकते हो और यहां पे easily काम कर सकते हो तो भाई जान सबसे पहले आपको यह register का एक बटन नजर आ रहा है register पर क्लिक कर देना है आपने ठीक है register पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपने सबसे पहले personal details डालनी है first name last name उसके बाद यहां पर date of birth डाल देनी है यहां gender select कर लेना है male है या female है उसके बाद country select करनी है city डालना है email डालना है mobile phone number डालना है alternative email डालना है phone number डूसरा डालना है अगर है तो नहीं तो इन दोनों को खाली भी छोड़ दें तो कोई मसला नहीं है password डालना है उस password को repeat करना है और यह चीज़े डालके next step पे click करना है जोस्तो हम आ चुके है next step पे जिसमें qualification और experience यह हम से मांग रहा है तो your native language सबसे पहले हम अपनी language select कर लेंगे जिसमें आप लिख सकते है ठीक है तो native में आप English select कर लें तो वो भी ज्यादा better है अगर आप English लिख सकते है ठीक है तो English, Urdu यह हमने select कर ले ठीक है other languages हम यहां पर Urdu लिख देते हैं ठीक है उर्दू में हम लिख सकते हैं और अगर आप किसी language में लिख सकते हैं तो आप वो भी add कर सकते हैं उसके बाद यूर highest variable academic degree आपके पास degree कौन सी है bachelor है associate है undergraduate है master है PhD है तो मेरे पास master है तो मैं वो लिख देता हूँ यह डिगरी major आपने किस चीज में डिगरी की हुए है जनाब तो मैंने mass com में की हुए है mass communication में तो मैं वो डाल देता हूँ यहाँ पर नीचे कह रहा है प्लीज स्लेक्ट सेवन डिसिप्लन एड जो प्रॉफ प्रॉफशेंट इन आपके सेवन डिसिप्लन में प्रॉफशेंट लिख सकते हैं अब यह स्लेक्ट कर लिए प्लीज इंडिकेर्ट सौफ़वेर यू है एकसे और प्रोग्राम लैग्विज ठीक है आपको कौन सी सौफ़वेर या प्रोग्राम लैग्विज फॉर जम्पल मैं अडॉफ फोटोशाप पर काम कर लेता हूँ अगर आपको कोई नहीं आता तो नन पर स्लेक कर दें कोई मसले की बात नहीं है ठीक है तो यह मैंने लिख दिया ठीक है उसके बाद आप और भी आड़ कर सकते हैं फॉर जम्पल यहां पर और भी बहुत सारे आपको मिल जाएंगे सी एस यह यह वो फला फला ठीक है अगर आपको कोई नहीं ह काम इतना आर्से करता रहा हूं या मैंने राइटिंग में फॉर एक्जम्पल मैं इस बहुत अच्छे लिख सकता हूं मैं यह कर सकता हूं जिस तरह इंटर्व्यूज में होता है यार उसके बाद मोटीवेशन लैटर प्लीज टाइप हेर यहां पर आपको मोटीवेशन लै अपना फेस्बुक का इंस्टाग्राम का यूट्यूब का कोई भी सोशल मीडिया का काउंट का लिंक यहां पेस्ट कर देंगे रिकमेंडेशन आप यहां पर आई अगरी ठीक है यह इस पर कोई पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद सब्मेट पर क्लिक कर देंगे तो यह आ रखता है कि भाई ये कोई बल्क में कोई फेक चीज आ गी है तो इस तरह फिर के लोगों का नुकसान हो जाता है ठीक है तो ये हम सब्मिट कर देंगे ये चीजे लिखके उसके बाद हमारी एप्लिकेशन सब्मिट हो जाएगी अब इसके बाद क्या होगा हाउ इट वर्क्स पर आ जाते हैं देख लेते हैं जनाब इसके बाद क्या होगा सबसे पहले रिजिस्ट्रेशन आपने करनी है जो के हमने कर ली है ठीक है उसके बाद आपको लॉग इन हो जाएगा ऑविसली उसके बाद पास दा ग्रैमर टेस्ट आपको एक टेस्ट दिया जाएगा ग्रैमर चाते हैं तो वो आप ये है के साइड पे Google कोल के आप उसमें सर्च भी कर सकते हैं ठीक है तो ये 15 ये आपने grammar test pass करना होगा उसके बाद upload your essay diploma and CV आपने अपना essay कोई भी लिख के जो आपको ये topic देंगे उस पे आपने कुछ भी लिख देना है लिखना कैसे है वीडियो के आखर में वीडियो देख लेना है भाई मैंने ब्लॉगिंग पे लिखना बहुत सिखाया हुआ है ठीक है तो वो आप upload कर सकते हैं लिख के उसके बाद diploma या CV जो भी आपकी है फ़र एक्जमपल मिलें यह भी आपको मैं दिखादेता हूँ आपको मैंने बता तो दीया फॉर एक्जमपल अगर एक महिने में मैकसिमुँ आप 25 दिन काम करते हैं तो 270 आपके डालर बनते है पर डे के हिसाब है अगर एक उरन्स करते हैं अगर आप डेली के चार करते हैं मेरे ख्याल में अगर आपका pioneer पे account नहीं बना वा तो आप YouTube पे की भी यार वीडियो सर्च कर लेना pioneer का account कैसे बनाना है simple सी सरफ registration करनी है जिस तरह आपके सामने मैंने registration किया इस तरह registration करके आप pioneer का account बना सकते हो और इसमें कोई commission भी यानि के extra कटोती नहीं है अगर web money करते हो तो यह 5% आपकी कटोती होगी hyper wallet जो है इसमें 0.75 commission है और pioneer पे कोई commission नहीं है तो यह आपकी मर्जी है आप इन तीरों में से जो select कर लो ठीक है तो वो आपका account जब बन जाएगा तो आप इसमें कर से लिए